हेलो दोस्तों, Saabu ki kitchen में आपका स्वागत है। तो पहले आप ये सुनिए, है ना एकदम क्रिस्पी और क्रंची। तो चलिए आज हम केले की चिप्स बनाएंगे। तो अब इन्हें बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर केले की चिप्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक किलो केले ले लिए हैं। इनको अच्छे से धो लिया है और एक किलो केले पे करीबन आठ केले चढ़े हैं। तो चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। अब इनको हम अच्छे से छील लेंगे अच्छे तरीके से। केले की चिप्स क्या है, बड़ी ही टेस्टी और हेल्दी भी होती है, अनहेल्दी बिल्कुल नहीं होती है और बच्चों को भी बहुत पसंद आती है और ये घर पर आसानी से बन भी जाती है। जब भी मन करे आपका, जब भी बना सकते हैं। हम ये केलों को छील के एक पानी में, एक बर्तन में पानी लेकर उसमें डालते जाएंगे। पानी में हम इसलिए डालेंगे ताकि ये काले ना पड़े। अगर हम ऐसे ही रख देंगे तो काले पड़ जाएंगे। तो चलिए अब हम चिप्स बनाते हैं। आप एक कटर की मदद से ऐसे ही जैसे मैं बना रही हूँ चिप्स बना लीजिएगा। चिप्स थोड़े पतले बनाइए, मोटे बनाओगे तो क्या वो सिक तो जाएंगे पर बीच में से थोड़े सॉफ्ट रह जाते हैं। देखिए जिस तरीके से मैंने यह बना ली हैं ऐसे ही आप भी बना लीजिएगा। ऐसे ही सभी केलों को हम चिप्स में कर लेंगे और अच्छे तरीके से हाथ को बचाते हुए। और अब इनको हम देखिए सारी चिप्स मैंने बनाकर तैयार कर ली हैं। अब इनको मैं पानी में डाल दूंगी सभी को। बिल्कुल बारीक बारीक हो गई हैं, पतली एकदम अच्छे से बन चुकी हैं ये। तो अब ये मैंने पानी में डाल दिए हैं, भगोने में पानी ले लिया है। अब इसमें क्या है, मैं डालूंगी यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी। हल्दी क्या है इसलिए डालूंगी मैं यहाँ पर, केले क्या है काले पड़ जाते हैं, जो ऊपर की जो लेयर होती है केले की, जो काली लेयर आती है इसके ऊपर, वो हल्दी से हट जाती है बिल्कुल। और क्या है कि कलर भी थोड़ा अच्छा सा आ जाता है। आपने देखा होगा मार्केट की जो चिप्स होती हैं थोड़ी येलो येलो टाइप की होती हैं। तो अब हम इन्हें एक छलनी में निकाल लेंगे। छलनी में इसलिए निकालेंगे, इसमें जो थोड़ा सा पानी है वो अच्छे तरीके से बाहर निकल जाएगा छलनी की मदद से। और इनको बिल्कुल जैसे सूखा सा हो जाए फिर इन्हें हम फ्राई करेंगे। तो चलिए अब फ्राई करना शुरू करते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे नॉन स्टिक कढ़ाई ले ली है, गैस को ऑन कर लिया है और मैंने डाला है करीबन यहाँ में 500 ग्राम रिफाइंड ऑयल। मैंने यहाँ पर ज़्यादा इसलिए लिया है क्योंकि हमें ये डीप फ्राई करने होते हैं। गैस तेल को थोड़ा ज़्यादा गर्म नहीं करना है, हल्का सा गर्म करके ही हमें चिप्स डालते जानी है। देखिए एक एक करके हमें यहाँ पर चिप्स डालनी है। थोड़ा सावधानी के साथ डालिएगा क्योंकि केले की चिप्स क्या है थोड़ी गीली हैं तो हाथ पे छींटे आ सकते हैं। तो इसलिए थोड़ा दूरी बना के, जैसे कि हम पूड़ियाँ डालते हैं तेल के अंदर, उसी तरीके से आप एक एक करके केले की चिप्स डालोगे।
एक एक करके इसलिए डालेंगे ताकि ये आपस में चिपके ना। अगर हम एक साथ डाल देंगे तो केले क्या चिप्स सॉफ्ट हो जाती हैं पहले और ये फिर आपस में चिपक जाती हैं। देखिए यहाँ कितनी क्रंची सी ये सिक चुकी हैं। बिल्कुल, और गैस को स्लो कर लेंगे। शुरू में गैस को स्लो रखेंगे और फिर बाद में जैसे ही एक साइड से सिकनी चालू हो जाती है, फिर हम गैस को थोड़ा मीडियम कर देते हैं ताकि ये अच्छे तरीके से क्रंची सी सिक जाएँ। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट में मैंने थोड़ा सा नमक डाल लिया है। नमक इसलिए डाला है ताकि इन चिप्सों में अच्छी तरह से नमक मिल जाए। तो सभी चिप्सों को ऐसे ही निकाल लेंगे हम और गैस को यहाँ पर स्लो कर देंगे अभी फ़िलहाल। तो चलिए अब हम ऐसे ही सारी चिप्सों को यहाँ पर बना लेते हैं। देख, गरम है लेकिन बहुत क्रंची हो चुकी है। देखिए कितनी सुंदर लग रही है। अब यहाँ पर प्लेटिंग कर ली है। देखिए कितनी सुंदर लग रही है और कितनी क्रंची है ये। बहुत ही टेस्टी लगती है, बच्चों को बहुत पसंद आती है। आप स्नैक में चाय के साथ, कॉफ़ी के साथ कभी भी दे सकते हैं। अब मैं आपको आवाज़ सुनाती हूँ, देखिए। अगर आपको ये क्रिस्पी चिप्स पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।